सपोर्ट के पास है Nifty 50, वहाँ पे खरीदारी के मौके ढूंढे और साथ ही Nifty बैंक में से प्राइवेट बैंक्स में जो है आपको खास तौर से ध्यान रखना है। पर रोहित जी नमस्कार, मैं सृष्टि बात कर रही हूँ, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और हम देख रहे हैं कि बड़े इवेंट्स भी चले गए, थोड़ी वॉल्टिलिटी ज़रूर आई, पर फिर भी जो रफ्तार है वो बरकरार है ऊपर की तरफ। ऐसे में सेक्टर चर्निंग बहुत बार हमने होती हुई देखी है, तो कौन सा ऐसा सेक्टर है जहां पे सबसे ज़्यादा रुझान बन रहा है? क्योंकि कई सारे अंडर परफॉर्मिंग सेक्टर्स जैसे कि एफएमसीजी, IT, इन सब ने पार्टिसिपेट तो किया, पर अभी थोड़ा सा वो कंसोलिडेशन के फेज में आ रहे हैं। पर नियर टू मीडियम टर्म में कौन से ऐसे सेक्टर्स हैं जहां पे ट्रेडर्स को खास तौर से ध्यान में रखना चाहिए और इन्वेस्टर्स को भी?
तो इंटरेस्टिंग सेक्टर्स में बोलूंगा, एक तो है Pharma, जो कि होल्ड आउट कर रहा है, और इस तरह के माहौल में जहाँ पे कई बार नेगेटिव न्यूज फ्लो आ जाता है, Pharma सेक्टर आउट परफॉर्म करता है, होल्ड आउट करता है और वही चीज हम लोग देख रहे हैं। तो I think नया ही साइकिल है, क्योंकि कई जो छोटे-छोटे pharma stocks थे जो एक डेढ़ साल से नहीं चल रहे थे, उनमें भी डेली, वीकली, मंथली डिग्री पे भी मोमेंटम पॉजिटिव हो चुका है। तो ट्रेडिंग ही नहीं बट इन्वेस्टर्स भी Pharma सेक्टर को जरूर देखेंगे। दूसरा है ऑटो सेक्टर। ऑटो सेक्टर और ये इंटरेस्ट रेट सेंसिटिव में आता है। जैसे मैंने बोला कि इंटरेस्ट रेट के दर जो है वो धीरे-धीरे नीचे आने की कोशिश करेंगे और बॉन्ड यील्ड्स में तो दिख ही, दिख ही रहा है, इंडियन टेन ईयर जीसेक में भी दिख रहा है। तो ऑटो सेक्टर आज जब गिरा है तो ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के आसपास ऑटो इंडेक्स आ चुका है, which is a good support. तो ऑटो सेक्टर भी यहाँ से मुझे लगता है नियर टर्म में ऊपर जा सकता है। PSU banks जो कि काफी समय से कंसोलिडेट कर रहे हैं और you know काफी रन अप हुआ था तो लोग कंसर्न्ड थे, बट इनका पूरा जो वीकली डिग्री पे मैं चार्ट्स देख रहा हूँ, कंसोलिडेशन लग रहा है कि पूरा हो चुका है। तो कहीं ना कहीं PSU banks भी बाजार का साथ देने की तैयारी करेंगे और इन पे भी ध्यान देना चाहिए।
बैंकिंग में एचडीएफसी बैंक पर आपसे मैं खास एक बार आपसे मैं राय जानना चाहूंगा। सोलह सौ रुपए के आसपास सपोर्ट लिया और फिर से बहुत स्मार्टली चल रहा है। कल के सत्र में सारे बैंक गिर रहे थे, एक्सिस बैंक को छोड़ के एचडीएफसी बैंक चल रहा था। आज सारे बैंक गिर रहे हैं, एचडीएफसी बैंक फिर से एक डेढ़ परसेंट ऊपर है। क्या मौजूदा लेवल पर इसको अकुमुलेट करना चाहिए और आप टारगेट्स क्या देख रहे हैं?
सी, मैं स्पेसिफिकली स्टॉक रिकमेंडेशन दे नहीं सकता because we are not advisors, but जो मैंने बात पहले कही uh, कि प्राइवेट बैंक्स जो हैं, uh, जैसे कि एचडीएफसी, उनके जब हम वैल्यूएशन चार्ट्स देखते हैं तो they are at ten year lows, मतलब दस साल के लो पॉइंट पे हैं इनके वैल्यूएशन चार्ट्स, और इनकी जो मोमेंटम है वो वीकली और मंथली चार्ट्स पे भी पॉजिटिव होने लग गए। तो ध्यान देना जरूरी है। लेवल्स मैं जरूर नहीं बता सकता कि uh, क्या होना चाहिए।